नमस्कार, आप सभी लोगों का स्वागत है RICE Smart Hindi के प्लेटफॉर्म पर। आप सभी लोग कैसे हैं और क्या हालचाल है। आज एक छोटा सा टॉपिक आपको बहुत शानदार तरीके से समझाऊंगा। छंद है, बहुत ही कठिन आता है परीक्षा में, तो शुरू करते हैं। छंद शास्त्र के आदि प्रणेता कौन है? छंद, जब आप कोई कविता पढ़ते हैं तो कविता आपको अच्छी क्यों लगती है? या तो उस कविता में रस होता है, या तो कविता में अलंकार होता है, या तो कविता में छंद होता है। रस, रीति, वक्रोक्ति यह कविता के अंग के रूप में स्वीकार किए गए और यही दरअसल काव्य की आत्मा है। जब भी कोई कवि कोई कविता लिखता है तो वह लिखते समय जिन फॉर्मूलों के माध्यम से अपनी बात को कहता है, है ना, हम इसे सूत्र कहते हैं। यह छंद सूत्र नाम से जाना जाता है और प्राचीन समय में भी इसका प्रयोग होता था। जैसे आप रामचरितमानस पढ़े हैं तो हमें दोहा और chaupayi chhand आपने पढ़ा होगा कि बार-बार दोहा और चौपाई रिपीट होते हैं और इसी नाते रामचरितमानस बहुत लोक भाषा में लिखा गया, पढ़ने में, सुनने में, ईश्वर की वंदना करने में जो आपको आनंद आता है। तो इसी प्रकार इसकी शुरुआत कैसे हुई, तो छंद शास्त्र के आदि प्रणेता कौन है? पिंगल है। आप कह सकते हैं पिंगल मुनि कह सकते हैं। और छंद का दूसरा नाम भी पिंगल है। और छंद इसी के, इन्हीं पिंगल शास्त्र को ही, पिंगल मुनि को ही छंद शास्त्र का प्रणेता माना जाता है। अब ऐसे में छंद का सर्वप्रथम उल्लेख जो है वो हमें कहाँ मिलता है? ऋग्वेद में मिलता है। छंद शास्त्र को पद्य व्याकरण भी कहा जाता है। देखो, प्राचीन समय में यह जो व्याकरण है ना, इसको व्याकरण की कैटेगरी में रखा जाता था। कैसे? आप कोई कविता लिख रहे हैं तो उसमें कितनी मात्रा होगी, कितने वर्ण होंगे, कब यति होगी, कब मति होगी, कब उसमें लक लय आएगा, कब उसमें तुक आएगा, कहाँ पे विराम करेंगे, कहाँ पे चलेंगे, इन सब का जो निर्देश हमें कविता करने में मिलता है उसे ही छंद शास्त्र कहते हैं। तो छंद जो है सबसे पहला जो प्रारंभ हुआ पिंगल मुनि ने किया, इसी नाते इसे पिंगल शास्त्र भी कहते हैं। उसके पहले जाते हैं तो ऋग्वेद में हमें छंदों के बारे में जानकारी मिलती है और इसे व्याकरण के अंतर्गत रखा जाता है। अब छंद की परिभाषा क्या है? देखिए, सामान्य तौर पे जब भी आप परीक्षा में किसी को बताते हैं, साक्षात्कार देते हैं, तो अक्षर या अक्षरों की संख्या, क्रम, मात्रा, मात्रा की गणना तथा यति, गति आदि से संबंधित विशिष्ट नियमों से नियोजित जो रचना होती है उसे आप छंद कहते हैं। तो सरल भाषा में क्या कह सकते हैं, जब हम स्वर या वर्ण, वर्ण या अक्षरों की मात्राओं की गणना, क्रम, गति, यति, मति आदि का ध्यान रखते हैं, तुक का ध्यान रखते हैं, लय का ध्यान रखते हैं, तो उन सारी चीजों को हम किसमें रखते हैं? छंद में कहते हैं। तो छंद के आदि आचार्य पिंगल मुनि है। छंद शास्त्र की पहली चर्चा जो है ऋग्वेद में मिलती है। और छंद में क्या होता है? यमाता राजभान सलगा, एक सूत्र है जिसके माध्यम से शब्दों को जिस क्रम में वर्णों को रखना है, वर्ण या अक्षरों को रखना है, उसके नियम बताए जाते हैं। पक्की बात है। तो इस तरह से आप छंद की परिभाषा सीख लेते हैं। इसके बाद क्या होता है, मुख्य रूप से प्रकृति के अनुसार, देखो इसे बनावट के अनुसार छंद के तीन प्रकार होते हैं। कौन कौन से होते हैं? मात्रिक छंद होता है, वार्णिक छंद होता है और मुक्तक छंद होता है। पक्की बात है। छंद कितने प्रकार के होते हैं भाई? तीन प्रकार के छंद होते हैं। जहां वर्णों की गणना की जाती है उसे वार्णिक छंद कहते हैं, जहां मात्राओं की गणना की जाती है उसे मात्रिक छंद कहते हैं, और जहां कविता में छंदों में नियमों की गणना नहीं की जाती है, मुक्त छंद में अपनी बात को कह लेते हैं, उसे मुक्तक छंद कहते हैं। तो पक्की बात है, तीनों की परिभाषा समझ में आ गई होगी। पहला है मात्रिक छंद, जिनमें जिस छंद में मात्राओं की गणना की जाए। ठीक बात है, आप पढ़े होंगे अ आ इ ई उ ऊ री ए ऐ ओ औ अंग अ। यहां पे कुल ग्यारह स्वर होते हैं। इन्हीं स्वरों की ह्रस्व और लघु, आप क्या कहते हैं, इसे लघु कहते हैं और इसे ह्रस्व कहते हैं। तो जो ह्रस्व स्वर होते हैं उन्हें आप क्या कहते हैं, लघु कहते हैं, और इसे क्या कहते हैं, दीर्घ कहते हैं, और इसे क्या कहते हैं, गुरु के नाम से भी जाना जाता है। ठीक है, इस इस चिन्ह को, ठीक है। और छंद तीन प्रकार के होते हैं। कितने होते हैं? तीन प्रकार के। मात्रिक छंद जहां मात्राओं की गणना की जाती है, वार्णिक छंद जहां वर्णों की गणना की जाती है, और जहां कोई नियम नहीं होता है उसे मुक्त छंद के रूप में रखा जाता है। इतनी बात समझ आ गई। चलो आगे बढ़ते हैं। अब छंद के अंग कौन-कौन से होते हैं, किन अंगों को मिला करके छंद की निर्मित होती है। तो सामान्यतः चरण सबसे पहला आता है। चरण को पद या पाद भी कहते हैं। चरण का मतलब होता है जब आप कोई कविता, दोहा, सोरठा, सवैया, छप्पय, कुंडलिया पढ़ते हैं तो वह एक जो पंक्ति होती है जहां पे ठहराव यति लगा होता है उसे चरण या पाद के रूप में कहते हैं। दूसरा है वर्ण या मात्रा होती है। भाई मेरे बच्चे देखिए, जब भी कोई कविता आप देखेंगे तो उसमें या तो वर्ण लगा होगा या तो मात्रा लगा होता, तो इसे वर्ण और मात्रा कहते हैं। तीसरा है वर्ण और मात्राओं का क्रम, जिसे संख्या और क्रम के रूप में निरूपित करते हैं। गति का मतलब होता है जब आप कोई कविता कह रहे हैं, जिस लय में कह रहे हैं वो गति होनी चाहिए। यति, यदि जिसे आप यति कहते हैं, यति को विराम या ठहराव कहते हैं। तो यति का मतलब होता है विराम चिन्ह या ठहराव। और तुक, जहां कविता के अंत में एक ही शब्द रिपीट हो रहा है उसे तुक कहते हैं। और गण होता है, हिंदी में जो आप छंद पढ़ रहे हैं उसमें आठ गण होते हैं और ये तीन तीन के क्रम में होते हैं। यमाता, राज, भान, सलगा, यगण, मगण, तगण, जगण, भगण, रगण के रूप में यह आते हैं। इसको याद करने का सूत्र यही है, यमाता, राज, भान, सलगा। तो जब आप छंद पढ़ते हैं तो छंद में आपने कुल कितने अंग देख लिए मेरे बच्चे? सात अंग देख लीजिए। कौन कौन सा? चरण कहते हैं, वर्ण और मात्रा, संख्या और क्रम, गति, तुक, विराम चिन्ह और गण के रूप में स्वीकार किया जाता है। ठीक बात है। इसके बाद देखिए क्या होता है, चरण किसे कहते हैं। अब आ जाइए, देखिए छंद के प्रायः चार भाग होते हैं।
हैं। इसमें प्रत्येक, प्रत्येक भाग को चरण कहते हैं। प्रत्येक भाग को, कुछ छंदों में चरण तो चार होते हैं लेकिन वे लिखे दो ही पंक्तियों में जाते हैं, जैसे दोहा, सोरठा आदि। हिंदी में कुछ छंद छह पंक्तियों में लिखे जाते हैं। ऐसे छंदों को, योग को, जैसे कुंडलियां, छप्पे, ये दो छंदों के योग से मिलकर के निर्मित होते हैं। ठीक है, अब चरण दो प्रकार के होते हैं, समचरण होते हैं और विषम चरण होते हैं। क्या होते हैं भाई? चरण दो प्रकार के होते हैं, समचरण और विषम चरण। विषम चरण किसे कहते हैं मेरे बच्चे? छंद, छंद के प्रथम व तृतीय, प्रथम व तृतीय चरण को विषम चरण कहते हैं। पहले और तीसरे को विषम चरण कहते हैं। समचरण किसे कहते हैं? छंद के द्वितीय और चतुर्थ चरण को हम क्या कहते हैं? समचरण कहते हैं। तो सम मतलब होता है संख्या जो कट जाती है, जैसे दो और चार और एक और तीन विषम है, तो विषम कहने के नाते विषम चरण के रूप में कहते हैं। तो चरण कितने प्रकार के होते हैं? समचरण और विषम चरण के रूप में। ये वाली बात आपने सीख लिया होगा। अब देखो, जब विषम चरण और समचरण सीख लिया आपने तो संग, अब आते हैं वर्ण और मात्रा। पूर्ण व्यंजनों को वर्ण तथा स्वरों की मात्राओं को मात्रा के रूप में कहते हैं, छंद की मात्रा कहते हैं। ठीक है, ह्रस्व स्वर की मात्रा को लघु मात्रा कहा जाता है और दीर्घ स्वर की मात्रा को गुरु मात्रा कहा जाता है। क्या कहा जाता है? गुरु मात्रा कहा जाता है। तो लघु मात्रा के लिए प्रयुक्त जो चिन्ह होता है, एक पाई रेखा होती है, ऐसे लिखा होता है, और गुरु के लिए जो प्रयुक्त चिन्ह होता है वर्तुल होता है, जो ऐसे होता है। तो अगर ये हम लिख देते हैं तो एक और इसमें दो, ये कुल हो जाता है तीन संख्या हो जाती है। इसी को चरण के क्या कहते हैं? चरण में जो है ना वर्ण होते हैं जो आपके पास आते हैं, वो किस रूप में आते हैं? एक गण के रूप में आते हैं। इन्हीं तीनों गणों को, इन दोनों को मिला के तीन बनता है, इन्हीं तीनों को गण कहते हैं। और गण छंदों में कितना है? आठ है। यमाता राज भान सलगा के रूप में है ना, यगण मगण तगण जगण रगण भगण, पक्की बात है। नेक्स्ट देखिए क्या है, संख्या और क्रम। वर्णों और मात्राओं की संख्या की गणना को हम संख्या कहते हैं। लघु मात्रा की संख्या एक होती है, दीर्घ मात्रा की संख्या दो होती है, यही याद करना है। और लघु गुरु के निर्धारण के निर्धारण जब करते हैं तो उसे हम क्या कहते हैं? क्रम कहते हैं। इसके बाद है गति। छंद को पढ़ने की जो प्रवाह या लय होता है उसी को हम क्या कहते हैं? गति कहते हैं। यति मतलब होता है यति, दी नहीं होता है, यति होता है। यति मतलब विराम चिन्ह होता है। छंद में नियमित वर्ण या मात्रा पर जो सांस लेने के लिए रुकना पड़ता है, ठहरना पड़ता है, उसी स्थान को विराम कहते हैं। और लास्ट होता है तुक। और तुक छंद के चरणांत में जो अक्षर मैत्री को क्या कहते हैं? तुक कहते हैं। तो आपको छह छंद के जो अंग हैं उनके बारे में आपको जानकारी मिल गई। पक्की बात है, बहुत आसान है सीखना, थोड़ा थोड़ा करके आपको सिखाऊंगा। अब देखिए, पहला है मात्रिक छंद। मात्रिक छंद कुल मिला के तीन प्रकार के होते हैं, सममात्रिक छंद, विषम मात्रिक छंद और अर्ध सममात्रिक छंद। जिस छंद की सभी मात्राएं समान होती हैं, सभी मात्राएं समान होती हैं, उसे सममात्रिक छंद कहते हैं।
जिस छंद की सभी मात्राएं समान नहीं होती हैं उसे विषम मात्रिक छंद कहते हैं। जिस छंद की आधी मात्राएं समान हो और आधी अर्ध सामासिक है ना समान होती हैं, आधी मात्राएं समान होती हैं, उसे हम क्या कहते हैं? अर्ध सममात्रिक छंद कहते हैं। तो मात्रिक छंदों को कितने भागों में बांटा जाता है भाई? तीन भागों में, सममात्रिक छंद, विषम मात्रिक छंद और क्या है, अर्ध सममात्रिक छंद के रूप में जाना जाता है। पक्की बात है, ये इतना समझ आ गया तो आगे बढ़ो। अब है मुक्तक छंद। अब देखिए मुक्तक छंद जहां छंदों से रहित है ना, मुक्त क्या कहा जाता है, यह छंद न तो वार्णिक होते हैं और ना ही मात्रिक होते हैं, क्योंकि इनमें मात्रा और वर्ण का कोई संबंध नहीं होता है। यह छंद के बंधन से मुक्त होने के कारण इसे मुक्तक छंद कहा गया है। आजकल मुक्तक छंद ही ज्यादा चलन में है। आप जब भी कोई कविता पढ़ते हैं, जैसे देखिए एक आज्ञेय की कविता है सांप, सांप तुम सभ्य तो हुए नहीं, नगर में बसना भी तुम्हें नहीं आया। अब यहां पर किसी तरह एक लय तो बनती है, एक तुक तो बनता है, लेकिन इस कविता मुक्तक छंद की कविता है कि सांप तुम सभ्य तो हुए नहीं, नगर में बसना भी तुम्हें नहीं आया, एक बात पूछूं उत्तर दोगे, तब कैसे सीखा डसना और विष कहां से पाया, है ना। आगे की कितनी बढ़िया कविता है। सांप है, मनुष्य और सांप के बीच का जो संबंध है देखिए, है ना, प्रतीकार्थ के रूप में मुक्तक छंद के रूप में आगे ने आपको ये कविता सुनाई है। पक्की बात है। तो आज की कक्षा यहीं पर, लिखिए, पढ़िए, याद करिए और मुक्तक छंद को समझ जाइए। बहुत बहुत धन्यवाद।